हेलो स्टूडेंट्स, tayari online में आप सबका स्वागत है। आज हम CTET November 2012 Paper 1 में पूछे गए मैथ्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है हमारा 2424 में दो के स्थानीय मानों का योगफल है। तो पहले हम यहाँ पे लिख लेंगे 2424 और अब हमें इसमें दो का स्थानीय मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पे दो का स्थानीय मान हो जाएगा 20, दो दहाई के स्थान पे है, और यहाँ दो का स्थानीय मान हो जाएगा दो पे तीन जीरो, दो के आगे जितने डिजिट होंगे उस पे उतना जीरो आ जाएगा। यहाँ ये हो गया 2000 और यहाँ हो गया 20। तो अब क्या करना है, इसका योगफल ज्ञात करना है। तो ये हो गया हमारा 2000 प्लस 20 कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 2020, हमारा आंसर आ गया। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 2020। अगला प्रश्न है हमारा 12 और 16 का न्यूनतम सार्वगुणज गुना 10 और 15 का न्यूनतम सार्वगुणज। तो यहाँ पे बच्चों कह रहा है 12 और 16 का क्या निकालना है, हमें एलसीएम फाइंड करना है। न्यूनतम सार्वगुणज का मतलब होता है LCM, lowest common factor find करना है। किसका, पहले हमें 12 और 16 का लोएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करना है। चलिए करते हैं हम यहाँ पे 2 से लगाएंगे सबसे पहले, ये हो गया दो छक बारह और ये हो गया दो अट्ठे सोलह। फिर हम इसे 2 से करेंगे, दो तिहाई छः और ये हो गया हमारा दो चौक आठ। अब एलसीएम नहीं लगेगा क्योंकि एलसीएम हम तब तक लगाते रहेंगे जब तक दो संख्या किसी एक संख्या से पूरा पूरा डिवाइड हो, और यहाँ पे अब नहीं है तो अब हम नहीं लगाएंगे। अब हमारा 12 और 16 का एलसीएम क्या निकल जाएगा, दो गुने दो गुने तीन गुने चार, क्या हो गया यहाँ पे दो दूनी चार, चार तिहाई बारह और बारह चौक अड़तालीस, यहाँ हो गया हमारा अड़तालीस, बारह और सोलह का न्यूनतम सार्वगुणज। अब हम निकालेंगे 10 और 15 का न्यूनतम सार्वगुणज, जिसका भी एलसीएम फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ ये दोनों संख्या 5 से डिवाइड हो रहा है, 5 से करेंगे, पाँच दूनी दस और पाँच तिहाई पंद्रह। अब ये संख्या किसी से डिवाइड नहीं होगा तो अब हम इसका निकाल लेंगे पाँच गुने दो गुने तीन, तो ये हो जाएगा पाँच दूनी दस, दस तिहाई तीस, ठीक है। 10 और 15 का कितना आ गया सार न्यूनतम सार्वगुणज 30 आ गया और 12 16 का 48 आ गया। अब क्या करना है, अब हमें इन दोनों का गुणनफल ज्ञात करना है, यानी 48 गुने 30। अब इसको गुना कर दीजिए, ये हो गया आठ त्रिक चौबीस, चार तिहाई बारह, बारह में दो जोड़ दीजिए चौदह और ये जीरो आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, हमारा आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर 3 1440।
अगला प्रश्न है हमारा, गुणनफल 140 गुने 101 में क्या जोड़ा जाए जिससे कि 14,414 प्राप्त हो। तो अब हमें बताना है कि इसका गुणनफल निकालेंगे, उसमें क्या जोड़ेंगे कि हमारा आंसर जो है वह 14,414 हो जाए। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ देखिए पहले तो ये है 140, ठीक है, और गुना करना है किससे, 101 से। तो 101 को क्या करेंगे, सिंपलेस्ट फॉर्म में पहले हम इसको लिख देंगे। 101 को हम यहाँ लिख सकते हैं 100 प्लस एक। अब इसको गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 140 में 100 से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा 140, इसके ऊपर डबल जीरो प्लस 140 आ गया। अब इसको ऐड कर देंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा एक चार एक चार जीरो, यानी कि चौदह हज़ार एक सौ चालीस आ गया, चौदह हज़ार एक सौ चालीस। और हमें आंसर क्या फाइंड करना है, चौदह हज़ार चार सौ चौदह। कैसे होगा, तो चौदह हज़ार चार सौ चौदह में से घटा देंगे किसको, चौदह हज़ार एक सौ चालीस को। तो हम इसको यहाँ घटा देते हैं तो चार में से जीरो जाएगा चार हो गया, ग्यारह में से चार जाएगा कितना बचेगा सात, और ये हो गया तीन, तीन में से एक जाएगा दो, और ये क्या हो गया जीरो और जीरो। तो कितना आ गया हमारा आंसर दो सौ चौहत्तर, यानी कि चौदह हज़ार एक सौ चालीस में दो सौ चौहत्तर को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा चौदह हज़ार चार सौ चौदह। तो अब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर दो। दो क्या है, करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, संख्या सौ के सभी गुणनखंडों का योगफल क्या है। तो अब हम क्या करेंगे, सौ का पहले फैक्टर फाइंड कर लेते हैं। सौ का फैक्टर फाइंड करते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ दो से लगाएंगे, ये हो जाएगा हमारा दो पंचे दस, फिर हम दो से लगाएंगे, दो दूनी चार, दो पंचे दस। अब ये दो से नहीं लगेगा, अब लगेगा ये पाँच से, तो ये हो गया पचे पच्चीस, फिर पाँच से लगा दीजिए, पाँच एकम पाँच। नंबर ऑफ फैक्टर फाइंड करने का रूल है, पहले यहाँ देखेंगे कितने टाइम्स में कौन सा नंबर है, तो दो यहाँ स्क्वायर, दो का यहाँ स्क्वायर है और पाँच का यहाँ स्क्वायर है, तो यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर है, एक ज़्यादा करके लिख दीजिए, तीन हो गया, माइनस वन कर दीजिए, अपॉन में दो पे पावर एक माइनस वन मल्टीप्लाई बाय फाइव का स्क्वायर है, तो यहाँ हम एक एक्स्ट्रा ले लेंगे, क्यूब हो जाएगा, माइनस वन अपॉन फाइव पे पावर वन माइनस वन। अब इसको सॉल्व कर देते हैं हम, तो ये हो जाएगा हमारा कितना, टू का स्क्वायर एट हो गया, एट में से माइनस वन कर देंगे और टू में से माइनस वन करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, अपॉन में आ गया वन।
और फाइव का क्यूब हो जाएगा one twenty five. One twenty five में से वन सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फोर, और फाइव में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हो जाएगा फोर। अब हम इसे सॉल्व कर देते हैं, चार से इसको पूरा पूरा डिवाइड कर दीजिए, ये हो जाएगा चार तिया बारह, चार एकम चार। क्या क्या बच रहा है, अब यहाँ देखिए आठ में से एक गया तो बच रहा है यहाँ पे सात, और गुना कर दीजिए इकतीस से, सात को इकतीस से गुना करते हैं तो ये हो गया हमारा सात एकम सात और सात तिया इक्कीस, यानी हमारा क्या आंसर आ रहा है दो सौ सत्रह, यानी सौ के गुणनखंडों का योगफल जो होगा वो हो जाएगा दो सौ सत्रह। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर तीन, दो सौ सत्रह। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, किसी दिन सुबह छः बज के चौदह मिनट से रात के आठ बजकर दो मिनट तक घंटों तथा मिनटों की संख्या क्या है। अब हमें क्या फाइंड करना है यहाँ पे, घंटों तथा मिनटों की संख्या। तो बहुत आसान है यहाँ पे, देखिए छः बज के चौदह मिनट सुबह का हो रहा है यहाँ पे, और छः बज के चौदह मिनट हमने शाम का ले लिया पीएम। अब इसके बीच कितना अंतर है, तो इसके बीच आ जाता है बारह घंटे का अंतर हो गया यहाँ पे बारह घंटे का अंतर। अब कह रहा है कि आठ बज के दो मिनट, रात का आठ बज के दो मिनट हो रहा है और छः बज के चौदह मिनट के बीच में कितना समय होगा, शाम के छः बज के चौदह मिनट और रात के आठ बज के दो, दो मिनट का हम अंतर निकाल लेते हैं यहाँ पे। तो ये हो जाएगा हमारा दो घंटे कितना मिनट हो जाएगा, माइनस बारह मिनट। अब यहाँ माइनस बारह मिनट आया है तो क्या करेंगे, हम एक घंटा इधर ले लेंगे और इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यानी दो घंटे में से एक घंटा ले लेंगे, यानी सिक्सटी मिनट ले लेंगे। तो यहाँ क्या बच जाएगा, एक घंटा, और सिक्सटी मिनट में से ट्वेल्व मिनट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, फोर्टी एट मिनट आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा क्या आ गया, एक घंटा अड़तालीस मिनट, यानी कि शाम के आठ बजे से लेकर के आठ बज के दो मिनट से लेकर के शाम के छः बज के चौदह मिनट के बीच में अंतर होता है एक घंटा अड़तालीस मिनट का। और हमने निकाल लिया था यहाँ पे बारह मिनट, बारह घंटा, तो अब क्या करेंगे, एक घंटा अड़तालीस मिनट में जोड़ देंगे बारह घंटा। ठीक है, बारह घंटा हम यहाँ क्या कर रहे हैं, जोड़ दे रहे हैं, तो कितना हो जाएगा हमारा तेरह घंटा अड़तालीस मिनट। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, तेरह घंटा अड़तालीस मिनट का अंतर है सुबह छः बज के चौदह मिनट से रात के आठ बज के दो मिनट तक के बीच में। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, दो बट्टे तीन में कितने एक बट्टे छः हैं? तो इसको हम इस तरीके से बना सकते हैं कि दो बट्टे तीन में कितने एक बट्टे छः हैं, तो दो बट्टे तीन में एक बाई एक बट्टे छः है, यानी क्या होगा, दो बट्टे तीन से एक बट्टे छः में भागा लग जाएगा। तो ये हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, दो बट्टे तीन गुने छः बट्टे एक। आप एक नहीं भी लिखेंगे तो भी काम चलेगा। अब ये यहाँ पर डिवाइड हो गया, तीन दूनी छः, कितना आ गया, दो दूनी चार, यानी कि दो बट्टे तीन में एक बट्टे छः जो है वह चार है। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। अगला प्रश्न हमारा है एक दो एक जीरो एक दो को बारह से भाग करने पर शेषफल है, कितना शेषफल बचेगा ये हमें बताना है। तो सिंपली हम इसको बारह से भाग कर देते हैं। ये हो गया हमारा संख्या, इसको बारह से भाग कर देंगे। तो यहाँ पे हमने लगाया बारह एकम बारह, ठीक है, ये पूरा पूरा डिवाइड हो गया बारह से। अब आ गया यहाँ एक, जीरो को यहाँ उतारने के लिए यहाँ हमें जीरो लगाना होगा। उसके बाद एक संख्या और, तो उसके लिए भी हमें जीरो लगाना होगा। यहाँ आ गया एक। अब बारह के टेबल में पढ़ेंगे एक सौ एक से कौन सा संख्या छोटा है, तो बारह अट्ठे छियानवे, ठीक है, छियानवे हो गया। ग्यारह में से छः जाएगा, कितना बचेगा, पाँच बच गया। आ गया इसके ऊपर दो, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस घटा दीजिए बावन में से तो कितना हो गया, बारह में से आठ गया चार, और ये चार चार खत्म। तो हमारा शेषफल क्या बच रहा है, शेषफल यहाँ आ गया चार। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, चार इसका आंसर है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा सही नहीं है। ध्यान रखिएगा यहाँ पूछ रहा है कौन सा सही नहीं है, यानी कोई ऐसा है इसमें जो गलत है। अब यहाँ कह रहा है एक पैसा बराबर रुपए जीरो पॉइंट जीरो वन, तो सही बात है। एक रुपए बराबर क्या होता है, एक रुपए बराबर होता है सौ पैसा, सौ पैसा हो जाता है एक रुपए बराबर। तो यहाँ एक पैसा बराबर क्या होगा, तो एक पैसा बराबर क्या होगा, एक बट्टे सौ, ठीक है, ये हो जाएगा एक पैसा बराबर, यानी हमारा पहला ऑप्शन जो है वह करेक्ट है। दूसरा ऑप्शन देखिए, दूसरा ऑप्शन कह रहा है एक और आधा दर्जन बराबर है अठारह के, तो ये भी सही है। एक दर्जन में होता है बारह और आधा दर्जन में होता है छः, जब इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा अठारह, बारह छः अठारह, तो हमारा दूसरा ऑप्शन भी सही है।
तीसरा ऑप्शन हमारा कह रहा है एक मिलीमीटर बराबर ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर, तो ये भी हमारा सही है। एक सेंटीमीटर बराबर होता है दस मिलीमीटर, एक सेंटीमीटर बराबर क्या होता है? दस मिलीमीटर होता है। तो हम इसे कह सकते हैं एक मिलीमीटर बराबर ज़ीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड भी हमारा सही है। अब ऑप्शन नंबर फोर देखते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा है तीन लीटर तीस मिलीलीटर बराबर है तीन सौ तीस मिलीलीटर के। अब यहाँ देखिए तीन लीटर में कितने लीटर हो सकते हैं, तीन लीटर में कितने मिलीलीटर हो सकते हैं, तो तीन लीटर बराबर तीन हजार मिलीलीटर। ध्यान रखिएगा एक लीटर बराबर क्या होता है, हजार मिलीलीटर होता है। तो तीन लीटर में तीन हजार मिलीलीटर होगा। तीस मिलीलीटर प्लस कर दीजिए इसमें तीस मिलीलीटर, तो कितना हो जाएगा ये तीन हज़ार तीस मिलीलीटर होगा। और यहाँ क्या दिया हुआ है तीन सौ तीस मिलीलीटर। तो हमारा ऑप्शन नंबर चार जो है वह सही नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, क्योंकि हमें आंसर भी क्या ढूंढना है जो सही नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा है एक चॉकलेट के बारह बराबर भाग हैं, मंजू ने इसका एक चौथाई भाग अंजू को और इसका एक तिहाई भाग सुजाता को और इसका एक छठा भाग फिजा को दे दिया। मंजू के पास अब चॉकलेट के बचे भाग हैं। अब हमें बताना है कि मंजू के पास चॉकलेट के कितने भाग बचे हैं। तो चॉकलेट के कुल कितने भाग हैं, तो कुल भाग हैं बारह। ये हमें ध्यान में रखना है, चॉकलेट के कुल भाग बारह हैं। और मंजू ने इसका एक चौथाई अंजू को दिया है, किसका, तो बारह का एक चौथाई दिया किसको, अंजू को। तो यहाँ निकाल लीजिए एक चौथाई, तो ये कितना हो गया बारह चार तिहाई बारह, यानी तीन भाग दिया है। उसके बाद कह रहा है इसका एक तिहाई भाग सुजाता को दे रही है, यानी बारह का एक तिहाई भाग, तो कितना भाग दे दिया, तीन चौक बारह, यानी चौथा भाग। उसके बाद है इसका एक छठा भाग फिजा को दिया है, किसका, बारह का एक छठा भाग दे देती है, तो ये कितना हो जाएगा छः दूनी बारह, यानी कि दो भाग वह फिजा को दे देती है। तो अब पूछ रहा है मंजू के पास चॉकलेट के कितने भाग बचे हैं, तो अब देखिए जितने भाग उसने दे दिए उसको पहले ऐड कर लीजिए आप, तो ये हो जाएगा तीन चार सात और दो नौ, नौ भाग उसने दे दिए हैं, तो यहाँ लिखिए नौ। बारह में से नौ को घटा दीजिए, बारह में से नौ को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा तीन। तो अब मंजू के पास कितना भाग बचा है चॉकलेट का, तो मंजू के पास अब तीन भाग बचा है चॉकलेट का। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर है।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, एक संतरे का मूल्य ढाई रुपये है, साढ़े तीन दर्जन संतरे का मूल्य क्या होगा? तो यहाँ देखिए, एक संतरे का मूल्य दिया हुआ है, एक संतरे का मूल्य दिया हुआ है कितना? ढाई रुपये, यानी कि दो रुपया पचास पैसा एक संतरे का मूल्य है। और कितना पूछ रहा है? बोल रहा है कि साढ़े तीन दर्जन। तो एक दर्जन में कितना होता है? एक दर्जन में बारह। तो यहाँ पूछ रहा है साढ़े तीन दर्जन, यानी कि पहले हम तीन दर्जन निकाल लेते हैं। तो तीन दर्जन में हो गया हमारा छत्तीस, छत्तीस संतरे हो गए और आधा दर्जन में छः संतरा हो गया। तो कुल कितने हो गए? बयालीस संतरे हो गए। कुल हमारे पास बयालीस संतरे हो गए और एक संतरे का मूल्य है दो रुपया पचास पैसा, तो बयालीस संतरे का मूल्य क्या हो जाएगा? अब क्या करेंगे, इसको दो रुपया पचास पैसा से गुना कर देंगे। चलिए हम पहले इसको क्या करते हैं, दो रुपया पचास पैसा से गुना करते हैं। ये हो गया हमारा बयालीस गुने दो रुपये पचास पैसे, दशमलव हटा देंगे तो नीचे में आ जाएगा सौ। अब इसको हम कट कर देते हैं, पचे पच्चीस और ये हो गया हमारा पाँच दूनी दस, दो से ये कट करेंगे, दो दूनी चार, दो एकम दो। अब क्या करेंगे, इक्कीस गुने पाँच, इक्कीस से पाँच को गुना कर देते हैं, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, यानी बयालीस संतरे का मूल्य कितना हो गया? बयालीस संतरे का मूल्य हो गया एक सौ पाँच रुपये। एक सौ पाँच रुपये हमारा आंसर निकल आया। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन नंबर दो, एक सौ पाँच रुपये। अगर आपको क्वेश्चन में कहीं भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगला प्रश्न है, दस मीटर लंबाई वाले एक वर्गाकार कमरे के फर्श को वर्गाकार टाइलों से पूर्णतया ढकना है। यदि प्रत्येक टाइल की लंबाई 50 सेंटीमीटर हो तो आवश्यक टाइलों की न्यूनतम संख्या है। अब हमें यहाँ पे टाइलों की संख्या बतानी है। तो यहाँ देखिए, पहले तो है कि 10 मीटर लंबी वर्गाकार एक कमरा है, यानी कि वर्ग के आकार का है। वर्ग यानी कि जिसका सभी साइड क्या होता है, बराबर होता है, ऑल साइड आर इक्वल. एक साइड यहाँ दे रखा है 10 मीटर, तो इसके जो बाकी साइड्स हैं वो अभी 10 मीटर के ही होंगे। तो अब हम वर्गाकार कमरे का एरिया निकाल लेते हैं। तो क्या हो जाएगा इसका एरिया, तो इसका एरिया हो जाएगा दस गुने दस यानी सौ मीटर स्क्वायर। ध्यान रखिएगा सौ मीटर स्क्वायर। अब क्या कह रहा है, प्रत्येक टाइल की लंबाई जो है वह पचास सेंटीमीटर है। टाइल की लंबाई कितनी है, पचास सेंटीमीटर। कमरा वर्गाकार है तो टाइल भी वर्गाकार ही लगेगा। तो पचास सेंटीमीटर है। अगर हम टाइल का निकाल लेते हैं एरिया, टाइल का एरिया फाइंड करेंगे तो ये भी क्या हो जाएगा, पचास गुने पचास सेंटीमीटर, ठीक है, पचास गुने पचास सेंटीमीटर। अब हमें यहाँ पे टाइलों की संख्या ज्ञात करनी है, तो चलिए अब हम टाइल की संख्या ज्ञात कर लेते हैं कि कितना टाइल यहाँ पर लगेगा। कमरे का कमरे का क्षेत्रफल निकल गया था हमारा सौ मीटर स्क्वायर, और मीटर स्क्वायर में है तो क्या करेंगे, पहले इसको हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा सौ गुने सौ, क्योंकि मीटर स्क्वायर है। अब नीचे हमारा है टाइल का एरिया पचास गुने पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। अब कट कर दीजिए, ये हो गया पचास दूनी सौ और ये हो गया पचास दूनी सौ। क्या हो गया, दो दूनी चार, चार को सौ से गुना कर दीजिए चार सौ। तो अब टाइलों की संख्या हमने कितनी प्राप्त कर ली, टाइलों की संख्या हो गई चार सौ। तो कुल कितने टाइल्स लगेंगे कमरे में, चार सौ। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री, चार सौ टाइल्स। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, दो वर्गों के परिमाप 12 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर है। बड़े वर्ग का क्षेत्रफल छोटे वर्ग के क्षेत्रफल का कितना गुना है? तो चलिए देखते हैं। हम यहाँ दो वर्ग बना लेते हैं। वर्ग में क्या होता है, सभी साइड बराबर होता है, यह हमें हमेशा ध्यान रखना है। तो मान लिया एक साइड ए है तो बाकी साइड्स भी क्या हो जाएंगे, ए ए हो जाएगा, बाकी साइड भी ए हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा फोर ए। फोर ए बराबर कितना दिया हुआ है, बारह सेंटीमीटर। परिमाप क्या होता है, सम ऑफ ऑल साइड होता है। तो यहाँ एक साइड फाइंड हो गया, एक साइड हो गया, यहीं कट कर दीजिए, चार तिहाई बारह, यानी कि तीन सेंटीमीटर का एक साइड हो गया। उसके बाद दूसरा कह रहा है कि चौबीस सेंटीमीटर का परिमाप है, तो यहाँ भी हमारा फोर ए बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस। चार से कट कर दीजिए, चार छक चौबीस, तो ए कितना आ गया, ए आ गया छः, यानी कि एक साइड हमारा छः सेंटीमीटर फाइंड हो गया। अब हमें एरिया फाइंड करना है, तो वर्ग का एरिया होता है ए स्क्वायर, यानी तीन गुने तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ सेंटीमीटर स्क्वायर। और यहाँ भी हम वही करेंगे, वर्ग का एरिया फाइंड करेंगे, ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा छः गुने छः, तो ये हो गया हमारा छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। अब कितना गुना ज़्यादा है छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर नौ से, नौ सेंटीमीटर स्क्वायर से, तो चार गुना ज़्यादा है, नौ चौक छत्तीस। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है, किसी आयताकार बक्से की आंतरिक लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई क्रमशः दस सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर है।
6240 सेंटीमीटर घनों को पैक करने में कितने बक्सों की आवश्यकता है? कुल घन हमारा यहाँ दिया हुआ है दो छः हज़ार दो सौ चालीस। इसे हमें पैक करने में कितने बक्सों की आवश्यकता होगी यह हमें बताना है। तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, आयताकार बक्से का वॉल्यूम दिया हुआ है। वॉल्यूम क्या होता है, यहाँ देखिए वॉल्यूम होता है लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, ठीक है। तो यहाँ ये हमारा है छः हज़ार दो सौ चालीस सेंटीमीटर घन है, सेंटीमीटर क्यूब दिया हुआ है। और ये लंबाई हमारा हो गया दस सेंटीमीटर, चौड़ाई आठ सेंटीमीटर और ऊंचाई है छः सेंटीमीटर। जीरो से जीरो कट कर दीजिए, छः से इसको कट कर दीजिए, छः कम छः और ये हो गया आपका छः चौक चौबीस। आठ से ये कट हो जाएगा, आठ एकम आठ बच गया दो, आठ त्रिक चौबीस। तो कितना आ रहा है, कितना बक्सा लगेगा, तो तेरह बक्सों की आवश्यकता होगी 6240 सेंटीमीटर घनों को पैक करने में। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, तेरह बक्सों की आवश्यकता होगी यहाँ पर। अगला प्रश्न है हमारा, चार और एक तिहाई समकोण में डिग्रियों की संख्या है। अब हमें बताना है कि चार और एक तिहाई समकोण में डिग्रियों की संख्या कितनी है। तो समकोण जो होता है वह नब्बे डिग्री का होता है, ध्यान रखिएगा। समकोण जो होता है वह कितने डिग्री का होता है, नब्बे डिग्री का होता है। तो यहाँ कह रहा है चार समकोण यानी कि चार गुने नब्बे, और क्या कह रहा है, और कह रहा है एक तिहाई यानी एक बट्टे तीन गुने नब्बे। इसमें डिग्रियों की संख्या कितनी है ये हमें बताना है। तो यहाँ ये हो गया तीस तिहाई नब्बे और नौ चौक छत्तीस, ये हो गया तीन सौ साठ प्लस तीस, कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ प्लस तीस, तीन सौ नब्बे। तो कितनी डिग्रियां आ गई समकोण की, तो तीन सौ नब्बे डिग्री। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, आकृति में प्रत्येक वर्ग की भुजा एक सेंटीमीटर है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में है। हमें निकालना है छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो पहले हम क्या करेंगे, टोटल वर्ग का संख्या निकाल लेंगे कि टोटल वर्ग कितना है। तो वर्ग की कुल संख्या जो है यहाँ पे वह कितनी है, तो देखिए ये हो गया एक दो तीन चार पाँच, और इधर से काउंट कर लीजिए एक दो तीन चार और ये हो गया पाँच, यानी कुल वर्गों की संख्या यहाँ पे है पच्चीस। और कितने वर्ग रेखांकित नहीं है तो अब हम वो गिन लेते हैं। तो वो हो जाएगा हमारा एक दो तीन चार पाँच छः, ये दोनों को मिला के सात, इसको मिला के आठ नौ दस ग्यारह बारह, और ये हो गया हमारा तेरह, और ये दोनों को मिलाएंगे चौदह और एक पंद्रह।
तो यहाँ पे छायांकित जो वर्ग नहीं है उसकी संख्या कितनी हो गई? पंद्रह। पंद्रह वर्ग जो है वो छायांकित नहीं है। तो अब पच्चीस में से पंद्रह को घटा लीजिए तो कितना आ जाएगा? दस। तो छायांकित वर्ग की संख्या का क्षेत्रफल कितना हो गया? दस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, दस सेंटीमीटर स्क्वायर। सीटेट में इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्वेश्चंस बिल्कुल एक दूसरे से मिलता जुलता ही होता है, बस नंबरिंग थोड़ी बहुत चेंज होती है। तो आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे वह उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। और अगर आप मॉक टेस्ट देना चाहते हैं या सीटेट के प्रीवियस पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे website tayari online dot com पे जाकर के सीटेट के प्रीवियस पेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से आप मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।